Hello everyone, welcome to my channel Shalini's Creations. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ श्रृंगार, वो भी अपने Naye ghar में। जी हाँ, अब जो है वो हम अपने Naye ghar में पहुँच चुके हैं और Naye ghar से ये ठाकुर जी का पहला श्रृंगार है। तो अभी थोड़ा सा टाइम भी लग गया शिफ्ट करने में, सामान को सेट करने में। इवन मंदिर तो दूसरे दिन हो गया था सेट, लेकिन अभी क्या था कि बहुत सारी चीज़ें जो है वो सेट होनी बची थी और घर भी काफ़ी गंदा हो रहा था, तो उन सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा टाइम चला गया और मैं अकेली हूँ करने वाली, तो धीरे-धीरे जैसे भी मुझसे हो सकता है उतना जो है वो मैं कर ले रही हूँ। तो अभी के टाइम पे तो है जो पूरा घर जो है वो सेट हो चुका है। तो मैंने सोचा कि आज आपके साथ श्रृंगार शेयर कर देती हूँ। काफ़ी दिन हो गए, मैंने बोला ही था मुझे एक हफ़्ता लगेगा आराम से, क्योंकि देखिए इतना टाइम तो घर सेट करने में लग ही जाता है। वैसे घर तो दो दिन में सेट हो गया था, लेकिन छोटी-छोटी चीज़ें जो होती हैं उनको करने में काफ़ी जो है वो टाइम चला जाता है। और मैं अपने घर का एम्प्टी होम टूर भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और बाकी जो भी अपडेट्स हैं वो आप मेरे दूसरे चैनल पर देख सकते हैं, मिक्स्ड मैजिक विद शालिनी। उस पर मैं जो है वो व्लॉग जो है वो शेयर करती रहती हूँ, तो आप बाकी उस पर जो है वो देख सकते हैं। इस पर जो है वो मैं आपको एम्प्टी होम टूर जो है वो दे दूँगी। और आज मैं करने वाली हूँ रेड ड्रेस में श्रृंगार, क्योंकि आज है ट्यूसडे। पहले मैंने सोचा था सीधे एकादशी पर ही श्रृंगार शेयर करूँगी, लेकिन एकादशी में अभी टाइम है, दस तारीख की है, तो मैंने सोचा कि चलो अभी श्रृंगार शेयर कर देती हूँ और जब कुछ सब, सब कुछ सेट हो चुका है तो फिर श्रृंगार करने में क्यों ही देर करनी है। पर हाँ, एक चीज़ है कि अभी मेरा मंदिर जो है वो क्लीन नहीं हुआ है। तो मुझको किसी ने बोला था कि मंदिर का डीप क्लीन जो है वो दिखाइएगा ब्लॉग। तो क्या हुआ कि अभी मंदिर जो है वो पूरा मैंने अच्छे से क्लीन नहीं किया है। जो भी आप ये इस पर ग्रास वगैरह देखते हैं मंदिर में बिछी हुई, इसको मुझे वॉश करना है क्योंकि ये काफ़ी गंदी हो गई है धूल मिट्टी के वजह से। तो इसको अभी क्या था ना कि भगवान जी हम उधर से लेकर आए थे, तो अगले दिन ही मैंने भगवान विराजमान कर दिए थे, क्योंकि समझ ही नहीं आ रहा था क्या करूँ और उतना ज़्यादा ये तो हो नहीं रहा था कि धुलाई करूँ और मंदिर क्लीन करूँ, क्योंकि तभी घर सेट करना था, वो सामान जो फैला हुआ पड़ा था वो सब चीज़ें खाली करनी थी, कार्टन खाली करने थे, क्योंकि भाई डेली की जो लाइफस्टाइल है उसमें तो सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। ऑफिस जा रहे हैं वो तो उन्हें अपनी चीज़ों की ज़रूरत है, मुझे घर में काम कर रही हूँ तो उन चीज़ों की ज़रूरत है। तो मैंने ये सोचा कि क्लीनिंग का जो भी काम रहेगा वो मैं बाद में करूँगी। तो अभी मैंने मंदिर क्लीन नहीं किया है, इवन जो भी चीज़ें क्लीन होनी है ना वो क्लीनिंग वाला काम मैंने नहीं किया है। अभी सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन वाला काम हुआ है कि सब कुछ अपनी जगह पे ऑर्गेनाइज हो गया है। किचन तो ऑलमोस्ट मेरा लग चुका है पूरा ही, इवन पूरा घर लग चुका है, पर अभी जैसे कुछ चीज़ें क्लीन करनी है वो सब नहीं हुई हैं, तो वो मैं जो है वो धीरे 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 करूँगी। तो अभी एकादशी के बाद जो है वे भी मंदिर की क्लीनिंग का जो है वो वीडियो आने वाला है। तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। और अब भी मेरे को क्या करना है ना कि सारे भगवान जी को किसी टेबल पर या कहीं पर बिठाऊँगी, बेड पर या जहाँ पर भी है बिठाऊँगी। उसके बाद ये जितना भी ग्रास मैट है इन सबको निकाल के सर्फ के पानी में भिगोऊँगी, उसको वॉश करूँगी। फिर सूखेगा ये, तब तक मैं अपना जो है वो मंदिर वगैरह क्लीन करूँगी। और देन उसके बाद जो है वो भगवान जी उसमें विराजमान करूँगी। तो ये पूरा एक दिन का प्रोसेस जो है वो हो जाएगा। और आज आपको जो है वो वीडियो अलग अलग एंगल से देखने को मिल रहा होगा। वो इसलिए लास्ट घर में जब हम थे तो मंदिर ऐसी जगह पे रखा था कि उसके दोनों साइड में वॉल थी, ठीक है? तो सिर्फ फ्रंट का हिस्सा दिखता था, आप लोगों ने देखा ही होगा। तो मैं मंदिर के सिर्फ किधर भी नहीं मूव कर पाती थी। इवन ट्राईपॉड जो है वो मैं कहीं सेट नहीं कर सकती थी। ट्राईपॉड सिर्फ और सिर्फ मैं सामने सेट कर सकती थी और कोई नहीं। जिसकी वजह से क्या होता था कि काफ़ी बार काफ़ी बार क्या हमेशा ही मैं जो है वो हम सामने आ जाती थी। तो पग बनाते टाइम भी मैं आप लोगों को अच्छे से जो है वो नहीं दिखा पाती थी क्योंकि कैमरा सेट करने का जगह ही नहीं होता था। एक ही स्पेस होता था ट्राईपॉड के लिए। पर अभी क्या है कि मैंने जो है वो हमारे लिविंग रूम में मंदिर रखा है। उसका एक कारण ये है कि ये जो यहाँ का जो रूम है उसमें दोनों में देखिए बेड पड़ा हुआ है। तो पहले बेड के साथ जो है वो मंदिर लगा रखा था, पर यहाँ पर मैंने जो है वो सोचा मंदिर को लिविंग रूम में रखते हैं क्योंकि हमारे पास डाइनिंग तो है नहीं और हम लेना भी नहीं चाहते हैं क्योंकि डाइनिंग पे बैठ के मैंने तो नहीं देखा कि कोई भी खाना वाना खाता है, वो बस शोपीस में पड़ी रहती है। इवन मेरे घर पर भी है, वो भी ऐसे रखी रहती है। तो डाइनिंग हमारा लेने का कोई ऐसा मन नहीं है, तो हमने सोचा कि उस वाला जो स्पेस है, डाइनिंग का जो स्पेस है, वहाँ पर हम मंदिर को सेट कर देते हैं। और भगवान जी जो हैं अभी केशव हैं, इनको तीन, दो तीन टाइम चार टाइम का भोग लगाना होता है। तो अभी सामने ही है, तो हमारा किचन ओपन किचन है, तो उसमें क्या है कि आराम से खाना बनाओ, वहीं के वहीं भोग लगाओ और सब कुछ बहुत ईजी हो गया है मेरे लिए। और पूरा दिन जो है वो हमें भगवान जी दिखते रहते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि मंदिर को जो है वो बाहर रखती हूँ और उस वजह से क्या हुआ कि हमें स्पेस मिल गया दोनों तरफ का। तो अब मैं ट्राईपॉड को अलग-अलग एंगल पे सेट कर सकती हूँ, जो भी चीज़ पहना रही हूँ ट्राईपॉड को रोटेट कर सकती हूँ इधर से उधर, और आपको अच्छे से जो है वो दिखेगा भी। और मे बी लाइटिंग भी काफ़ी अच्छी दिखेगी क्योंकि यहाँ क्या है कि लिविंग रूम में है तो लाइट भी काफ़ी अच्छी आ रही है और मंदिर की तो है ही अपनी लाइट। तो अभी मैं काफ़ी खुश हूँ कि मेरा मंदिर जो है वो फाइनली बहुत अच्छे से सेट हो गया है और पूरा अच्छे से खुल के जो है वो दिख रहा है मंदिर। तो देखिए श्रृंगार हो गया है कंप्लीट और मैं बस साइड में फ्लावर और लगा दूँगी। और आज मैंने थोड़ा सा अलग कॉम्बिनेशन बनाया है ब्लू ग्रीन एंड रेड का। तो ग्रीन थोड़ी थोड़ी ज्वेलरी में जो है वो मैंने टच दिया है, ब्लू पगड़ी में और इयरिंग में टच दिया है, तो क्योंकि इनकी ड्रेस में अलग अलग कलर हैं इसलिए। तो देखिए कितना सुंदर सा जो है वो श्रृंगार हो गया है।
और अब आपको बहुत ही प्यारे प्यारे श्रृंगार वीडियोस देखने को मिलेंगे और आप लोग मेरे दूसरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़। मतलब अभी तो आप लोगों के प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। नया चैनल है, थोड़ा सा ग्रो होने में भी टाइम लगेगा। तो अपना प्यार जो है वो हमेशा बनाए रखिए और व्लॉग पर जो है वो मुझसे मिलते रहिए, मैं आपसे कनेक्ट रहूँगी वहाँ पर। तो हो गया श्रृंगार कंप्लीट। आशा करती हूँ आपको श्रृंगार पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। और श्रृंगार कैसा लगा आज का आपको ये ज़रूर बताएँ। मैं आप लोगों को अपना घर जो है वो ज़रूर दिखा दूँगी, एम्प्टी होम टूर। और वैसे आपको देखना है तो मेरे ब्लॉग चैनल पर देख सकते हैं। और अभी तक आपने इंस्टाग्राम पे नहीं फॉलो किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। शालिनी शुक्ला सानिया इंस्टाग्राम हैंडल है मेरा। मैं मिलती हूँ आपको अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।